मेरे diabetes के वीडियोस के नीचे कमेंट डाल करके अक्सर पेशेंट्स ये पूछते हैं कि यदि मेरी diabetes 10 साल या उससे अधिक पुरानी है तो क्या ये रिवर्स हो सकती है, या मेरा H B A one C बारह या चौदह है तो क्या इसे रिवर्स किया जा सकता है, या वो ये जानने की कोशिश करते हैं कि मुझे मालूम कैसे पड़ेगा कि मेरी diabetes रियल में रिवर्स हो रही है, मतलब मॉनिटरिंग कैसे होगी। ऐसे संदर्भ में मैं आपको आज इसके बारे में बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि वो कौन सा इंपॉर्टेंट टेस्ट है जिसके माध्यम से आप ये मालूम कर सकते हैं कि आपकी बॉडी में diabetes को रिवर्स करने की अब कितनी क्षमता है और कितने समय में इसको रिवर्स करने की पॉसिबिलिटीज हैं। तो आइए हम चर्चा को शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं हूं Dr. Sanjeev Agarwal और जैसा आप सभी जानते हैं कि मंडे को हम diabetes रिलेटेड एक वीडियो डालते हैं जिससे आपकी नॉलेज अपग्रेड हो और आप अपनी diabetes को न सिर्फ कंट्रोल बल्कि उसका रेमिशन और reversal कर पाएं। और वेनसडे को हम एक ऐसी सक्सेसफुल स्टोरी लाते हैं जिन्होंने अपनी diabetes का reversal किया है। तो इसके लिए मैं चाहता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन प्रेस करें जिससे आपको सारे नोटिफिकेशन और वीडियो समय पर मिलते रहें। अब यहां पर reversal से आखिर मेरा मतलब क्या है? reversal से मेरा मतलब है कि आपकी diabetes की सारी दवाइयां छोटें, फास्टिंग के अंदर आपकी ब्लड शुगर 100 के नीचे आए और खाना खाने के बाद में आपकी ब्लड शुगर 140 से नीचे आनी चाहिए। पर साथ में आपको एक ब्लड टेस्ट भी पास करना होता है जिसकी चर्चा मैं आगे करूंगा। यदि आप उस ब्लड टेस्ट को पास कर लेते हैं तो आपकी diabetes का reversal माना जाएगा। अन्यथा जो अभी तक मैंने कंडीशन बताई है जिसमें आपकी fasting blood sugar 100 के नीचे, पीपीबीएस खाना खाने के बाद की 140 के नीचे और H B A one C five point seven के नीचे आता है तो इसे रेमिशन कहा जाता है। तो आइए आगे हम इसके बारे में समझेंगे। अब हम सबसे पहले ये जानते हैं कि वो कौन सा टेस्ट है जो ये आपको श्योरिटी देता है कि आपकी diabetes रिवर्स होगी या नहीं। ध्यान रहे, ग्लोबली इस टेस्ट को आपके डायबिटोलॉजिस्ट या एमडी फिजिशियन कराते नहीं हैं, इसलिए हमारे देश में भी इस टेस्ट का उतना प्रचलन नहीं है। परंतु यदि आपको diabetes रिवर्स करना है तो इस टेस्ट को करना बहुत जरूरी है और इससे मालूम पड़ता है कि आपके diabetes के reversal की कितनी संभावनाएं हैं। वो है आपका सी पेप्टाइड। अगर इसको फास्टिंग में कराते हैं तो काफी अच्छा है, इसको फास्टिंग और पीपी दोनों में ही कराया जा सकता है, पर यूजुअली इसका टेस्ट फास्टिंग कंडीशन में किया जाता है। सी पेप्टाइड का मतलब होता है कि आपके बॉडी में नेचुरल इंसुलिन कितना बन रहा है। यहाँ थोड़ी डिटेल में मैं जाना चाहूंगा। आपके पेनक्रियास के बीटा सेल में दरअसल इंसुलिन अकेला नहीं बनता, वो जो एक्चुअल शेप में होता है उसे कहते हैं प्री प्रो इंसुलिन, और इसमें चार पेप्टाइड, चार इसके हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा जब टूट के अलग होता है तो फिर इसे कहते हैं प्रो इंसुलिन। प्रो इंसुलिन के अंदर तीन हिस्से होते हैं, एक इसके अंदर सी पेप्टाइड होता है और दूसरा अल्फा बीटा चेन्स होती हैं। अब इसके बाद में जब सी पेप्टाइड सेपरेट होता है तो जो दो पेप्टाइड्स रह जाते हैं वो बनाते हैं एक्टिव इंसुलिन। जब बीटा सेल से बाहर आते हैं तो सी पेप्टाइड और एक्टिव इंसुलिन बराबर मात्रा में आते हैं। तो यदि आपके शरीर में सी पेप्टाइड की मात्रा अच्छी है तो इसका मतलब है आपके diabetes के reversal की संभावनाएं बेहतर हैं। पर यदि सी पेप्टाइड धीरे-धीरे कम बन रहा है तो इसका मतलब है आपकी बॉडी धीरे-धीरे नेचुरल इंसुलिन को बनाना कम कर रही है। अब जहां तक सवाल है इंसुलिन का, तो इंसुलिन की जो लाइफ होती है वो काफी शॉर्ट होती है। तो एक्टिव इंसुलिन आपके ब्लड में ज्यादा समय तक रुकता नहीं है, वो अपने काम पर लग जाता है और आपके ब्लड फ्लो के ग्लूकोज को सेल के अंदर डालता है। वहीं सी पेप्टाइड लंबे समय तक रहता है और इसकी जांच करके हम ये मालूम कर सकते हैं कि शरीर कितना इंसुलिन बना रहा है। अब यदि आप टाइप वन diabetes के मरीज जिसके अंदर इंसुलिन नहीं बन रहा होता या बहुत मामूली बन रहा होता है, उनके सी पेप्टाइड की रीडिंग कराएंगे तो वो मालूम पड़ेगा कि जो सी पेप्टाइड का रेंज है, जो अक्सर बॉटम लाइन पर होता है पॉइंट फोर से लेकर के वन पॉइंट वन तक और हाईएस्ट होता है थ्री पॉइंट फाइव से लगभग सेवन पॉइंट टू तक। तो अलग-अलग जो पैथोलॉजी लैब है वो अलग-अलग रीडिंग्स उनके रिएजेंट्स के हिसाब से देती हैं। तो अगर टाइप वन diabetes के ब्लड में देखेंगे तो बॉटम लाइन से कहीं कम सी पेप्टाइड की रीडिंग आती है। मतलब अगर बॉडी के अंदर इंसुलिन बन ही नहीं रहा तो आपको इंजेक्टेबल इंसुलिन लेना होगा। अब इस इंजेक्टेबल इंसुलिन में सी पेप्टाइड पोर्शन नहीं होता। ऐसी स्थिति में आप सी पेप्टाइड की जांच करके ये मालूम कर सकते हैं कि ये बॉडी का ही नेचुरल इंसुलिन बन रहा है या नहीं, क्योंकि कई बार टाइप टू diabetes में एक लंबे समय के बाद में बॉडी के अंदर इंसुलिन बनना धीरे-धीरे कम होता है और ऐसे में मरीज बाहर से इंजेक्टेबल इंसुलिन लेने लगता है। तो आपको ये जानना जरूरी होता है कि आज की तारीख में आपके बॉडी में नेचुरल इंसुलिन बन रहा है या नहीं बन रहा। तो यदि सी पेप्टाइड की रीडिंग अच्छी है, बॉटम लाइन से अधिक है, तो आपको बाहर से इंसुलिन कायदे से लेने की जरूरत नहीं पड़ती। अगर आप डाइटरी प्रोटोकॉल को फॉलो करें तो इंसुलिन के इंजेक्शन बंद हो जाते हैं। तो यदि आज की तारीख में आप इंसुलिन के इंजेक्शन ले रहे हैं तो जरूर सी पेप्टाइड की जांच कराएं और अगर वो नॉर्मल और हाईएस्ट के बीच की रेंज में आता है तो आप ध्यान रखें डाइटरी प्रोटोकॉल से इंसुलिन इंजेक्शन बंद होंगे। अब यदि टाइप टू diabetes में किसी का सी पेप्टाइड काफी अधिक है, दो, तीन, चार, सात, दस, तो आपकी उतनी ही अधिक संभावनाएं हैं diabetes को जल्दी से जल्दी रिवर्स कर पाने की डायबिटिक डाइट के प्रोटोकॉल से। परंतु वही अगर मान लीजिए सवा डेढ़, वन पॉइंट फाइव, टू इस प्रकार से बन रहा है, वो भी कुछ दवाइयों के इन्फ्लुएंस में जैसे ग्लिमिप्राइड, ग्लाइक्लाजाइड या दूसरी वेल्डाग्लिप्टिन। तो जब दवाइयों के इन्फ्लुएंस में अगर बन रहा है तो ये देखना पड़ता है कि दवाइयों के बंद होने के बाद में सी पेप्टाइड और नीचे तो नहीं उतर जाएगा। तो ये सारी चीजें मेजर करके इस पॉसिबिलिटी के बारे में मालूम किया जा सकता है कि आपकी diabetes कितनी जल्दी रिवर्स होगी। और इसी के माध्यम से जब आप डाइटरी प्रोटोकॉल में जाते हैं तो आपके reversal की संभावनाओं के साथ में ये मॉनिटर किया जाता है कि कब आपकी diabetes रिवर्स हो चुकी है और कब आपको glucose tolerance test कराना है। तो अब इसके बाद में आपके मन में दूसरा सवाल आएगा कि ये तो सब ठीक है, परंतु मुझे reversal करने में फिर कितना समय लगेगा। मान लीजिए मेरा सी पेप्टाइड अच्छा आ गया है, तो ऐसी स्थिति में आपको अपना HOMA IR कैलकुलेट करना पड़ेगा। ये बताता है आपके बॉडी में इंसुलिन का रेजिस्टेंस कितना है। तो इसके लिए सामने मैं आपको एक फॉर्मूला दिखा रहा हूं, इसके अंदर आपको एक टेस्ट और करना होगा जिसे कहते हैं फास्टिंग इंसुलिन। तो फास्टिंग इंसुलिन की जो रीडिंग है मिलीग्राम पर डेसीलीटर में वो आप मेंशन करें। उसके बाद में आपकी fasting blood sugar in milligram per decilitre, इसको मल्टीप्लाई करके कांस्टेंट 405 से आप डिवाइड करेंगे तो आपका HOMA IR निकलेगा। अब यदि ये HOMA IR 0.4 या 0.5 से लेकर सवा या डेढ़ तक है, 1.25 या 1.5 तक है, तो आपके बॉडी जो है इंसुलिन के प्रति सेंसिटिव है, आप नॉन डायबिटिक रहेंगे। पर वहीं अगर ये 1.5 से 2.9 तक है तो डेफिनेटली आपके बॉडी में रेजिस्टेंस है और इसे ओवरकम करने के अंदर आपको 6 से 9 महीने, कभी-कभी 1 साल तक भी लग सकता है। तो इतने पीरियड में आप पॉसिबल है अपनी diabetes रिवर्स कर पाएं यदि सी पेप्टाइड अच्छा है तो। वहीं पर अगर आपका HOMA IR 2.9 के ऊपर है तो ऐसी कंडीशन में थोड़ा अधिक समय लग सकता है, 9 महीने से 12 महीने या उससे भी कुछ अधिक समय। तो इन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है, पहला आपके बॉडी में इंसुलिन के प्रति रेजिस्टेंस कितना है और दूसरा आपके शरीर में सी पेप्टाइड की रीडिंग्स क्या है। तो यहां पर हमने दो चीजों का, दो सवालों का आपके जवाब दिया। एक तो ये कि आपकी diabetes रिवर्स होगी कि नहीं, और दूसरा अगर होगी तो लगभग उसमें कितना समय लगेगा। अब अगर आपको इसके आगे कंफर्मेशन चाहिए कि रिवर्स हुई है कि नहीं, तो हमको एक और टेस्ट कराना होता है जिसे कहते हैं glucose tolerance test. अगर आपके सभी पैरामीटर्स सही हैं, जैसे आपकी fasting blood sugar 100 के नीचे है, ppbs आपकी 90 से 110 के बीच में है और लगभग 2 से 4 महीने से कांस्टेंट बनी हुई है, HbA1c 5.7 के नीचे है, आपका सी पेप्टाइड जो है वो लगभग एक सवा के आसपास है और आपका फास्टिंग इंसुलिन 2 से 5 के बीच है, तो आपकी संभावनाएं अधिक बनती हैं कि आप जीटीटी टेस्ट को अच्छे से पास करें। जीटीटी टेस्ट में सबसे पहले आपको अपनी फास्टिंग में ब्लड शुगर चेक करनी होती है, जो ऑब्वियसली 100 के नीचे होगी।
अब इसके बाद एक 200 ml पानी के अंदर 75 ग्राम ग्लूकोज डाल करके उस घोल को पीना होता है। इसके एक घंटे बाद की रीडिंग आपकी 160 के नीचे आनी चाहिए और दो घंटे बाद की रीडिंग 140 के नीचे आनी चाहिए। ऐसी स्थिति में आप जीटीटी पास कर लेते हैं तो इसे एक diabetes का कंप्लीट reversal बोलेंगे। अब यहाँ पर ये करने के बाद में अक्सर ये देखा जाता है कि अब आप कभी भी अगर रैंडमली कभी मिठाई खा लेते हैं तो आपकी ब्लड शुगर स्पाइक नहीं करती, पर कई कंपनियां हमारे देश में ऐसी भी हैं जो इससे पहले की स्टेज रेमिजन को ही reversal करके छोड़ देती हैं। ऐसी स्थिति में यदि आप मिठाइयों का सेवन करेंगे तो आपकी ब्लड शुगर स्पाइक होने लगती है। तो रेमिजन के अंदर आपकी जीटीटी टेस्ट पास नहीं होता, आपकी ब्लड शुगर नॉर्मल आने लगती है, hba1c normal हो जाता है, दवाइयां भी छूट जाती हैं। पर reversal के अंदर आप खास तौर से जीटीटी टेस्ट को पास करते हैं। तो मैंने जितने भी यहाँ पर टेस्टिमोनियल्स डाले हैं उसमें मोस्टली reversal के बाद डाले हैं और कुछ जो रेमिजन के हैं उनमें क्लियरली बोला है कि he is awaiting for reversal, remission इनका हो चुका है। तो इस विशेष बात का आप भी अपने diabetes control, रेमिजन और reversal की जर्नी के अंदर ध्यान रखें। और यदि आप डायबिटिक हैं तो सामने दिए गए नंबर पर संपर्क करें, मैं, मेरी टीम आपकी मदद करेगी diabetes control and reversal programs के माध्यम से। तो आप इधर स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने एक क्यू एंड ए सेक्शन का लिंक दिया है और इसके अंदर आपकी इस प्रकार की कई सारी शंकाएं और उसका समाधान दिया है। इस प्रकार के क्यू एंड ए को सुने।